साथियों, बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी राम पर तो खूब राजनीति करती है, लेकिन राम राज्य की बात क्यों नहीं करती? 22 जनवरी 2024 जब राम मंदिर का उद्घाटन होगा, भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी इस मौके का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ विपक्ष को नीचा दिखाने के लिए और अपने लिए वोट को इकट्ठा करने के लिए, वोट बटोरने के लिए कर रही है। और सबसे बड़ी बात जो है, राम से जुड़ा हुआ है राम राज्य, क्योंकि अब भगवान श्री राम की बात तो कर सकते हैं, लेकिन अगर साथ में राम राज्य की बात अगर ना करे तो फिर राम की चर्चा अधूरी कहीं ना कहीं है। जी बिल्कुल, राम की चर्चा बगैर राम राज्य के अधूरी ही कही जाएगी, क्योंकि राम राज्य जिसका मतलब होता है राजधर्म, और राजधर्म जिसका ध्येय लोगों की समस्याओं के प्रति जवाबदेही होती है। और इस सब कोई जानता है साथियों, इस पूरी गलती स्वीकार करना भारतीय जनता पार्टी बीजेपी सरकार के लिए नामुमकिन सी बात है। जवाबदेही नामुम जवाबदेही नाम की चीज भारतीय जनता पार्टी के डिक्शनरी में गैर मौजूद है। राम के ऊपर तो राजनीति करते, लेकिन साहब कोई मजाल है कि आप राम राज्य की बात कोई कर दे, और उसकी मिस, मिसाल कुछ ही बातों में आपको हम बताने वाले हैं। लेकिन इस मुद्दे के ऊपर राजनीति कैसे की जा रही है ये बात जानते हैं। आप समझ रहे हैं कि राम मंदिर के उद्घाटन के लिए जो सबसे पहला निमंत्रण गया वो किसको गया था, और इसीलिए भी गया क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जानती थी कि वो व्यक्ति जो है वो निमंत्रण को लेकर के ना कहेगा और एक बार फिर उसके ऊपर हम राजनीति करेंगे, क्योंकि ये निमंत्रण गया था वामपंथी नेता सीताराम येचुरी को। आपको पता है कि राम मंदिर आंदोलन से वामपंथियों का दूर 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 तक कोई नाता नहीं हुआ, यहां तक कि धर्म से भी वामपंथी अक्सर बचते रहे हैं। लेकिन जानबूझ करके भारतीय जनता पार्टी की ओर से उनके आयोजकों ने निमंत्रण भेजा सीताराम येचुरी को, ताकि वो इस बात के लिए मना कर दे, इस निमंत्रण को अस्वीकार कर दे। और उसके बाद जोशी जी के टूल किट के चलते जो पत्रकार है वो विपक्ष को कुछ कहे, भला बुरा सुनाए, ये निमंत्रण शिवसेना को भी जा सकता था, लेकिन नहीं, एक वामपंथी नेता को गया। इनके हर कदम के पीछे एक राजनीतिक सोच है, हर कदम के पीछे सियासत है। जैसे ही सीताराम येचुरी मना करते हैं, किस तरीके से खबरें पत्रकारों के भीतर चलनी शुरू हो जाती है। सबसे पहले विपक्ष राम मंदिर के साथ या फिर खिलाफ, यानी विपक्ष को राम मंदिर के खलनायक के तौर पे दिखाया जाता है पत्रकारों के द्वारा। भारत में हर बार हिंदू धर्म की अपमान क्यों किया जाता है, ना जाने क्यों ये लोग हर बार हिंदुओं को बेचारा दबा कुचला और हिंदू धर्म को इतना असहाय दिखाते हैं, बताते हैं। जिस देश के भीतर हिंदुओं की संख्या 80 प्रतिशत है वो असहाय कभी नहीं हो सकता। लेकिन ये पत्रकार लोग हिंदू को हमेशा दबा कुचला बताते हैं, क्योंकि दबा कुचला बता देने से भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के लिए वोट हासिल करना, इकट्ठा करना आसान हो जाता है। अन्य पत्रकारों के बीच राम मंदिर का बुलाया, बुलावे पर विपक्ष को गुस्सा आया। राम मंदिर का उद्घाटन सेकुलरिज्म का रियल टेस्ट, यानी राम के खिलाफ इन्होंने एक धर्म निरपेक्षता को रख दिया सामने। जबकि एक बात स्पष्ट हम कर चुके हैं कि राम से जुड़ा हुआ है राम राज्य, और राम राज्य के भीतर है जवाबदेही। सेकुलरिज्म यानी संविधान, सेकुलरिज्म यानी कि धर्मनिरपेक्षता हमारे संविधान का अभिन्न अंग है। लिहाजा जब आप राजधर्म की बात अगर करेंगे तो इस बात की भी चर्चाएँ होगी कि क्या देश की संवैधानिक मूल्यों जिसके भीतर सेकुलरिज्म शामिल हो, उसके प्रति आप कितना जवाबदेह हैं या फिर नहीं है। फिर आगे क्या होता है, कहीं दीप जले कहीं दिल, यानी हर पत्रकारों, हर न्यूज चैनल, हर टीवी स्क्रीन पर किसी न किसी तरीके से नीचा दिखाया जाए, उनको टारगेट किया जाए। फिर वही बात, जहां राम की बात कहां होती है, यहां राम के अध्यात्म की बात कहां होती है। यहाँ पे 22 जनवरी के मौके को भी कहीं लोगों को बांटने का जरिया तक बनाया जा रहा है। वो राम जो मर्यादा पुरुषोत्तम राम है, उन्हें पत्रकार गोदी मीडिया इस तरीके से बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। इस तरीके से बदनाम करके फायदा किसको होगा? भारतीय जनता पार्टी को। इसीलिए ये बार बार हम कह रहे हैं कि बात राम की की जाती है, लेकिन राम राज्य की परिकल्पना से, राम राज्य से, जवाबदेही से, राजधर्म से ये लोग कोसों दूर हैं। कुछ बातें और आपको हम बता दें कि बजरंग पुनिया अपना पद्मश्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के घर के बाहर रख दिया था। साक्षी मलिक, जी हां, आंखों में आंसू लेकर के उन्होंने कुश्ती से संन्यास लिया था पिछले दिनों। विनेश फोगाट अपने अर्जुन अवार्ड वापस कर दिया, लेकिन बृजभूषण शरण सिंह जिनके खिलाफ इनका संघर्ष था इन लोगों का, वो दबंगई के साथ डटे हुए बने हुए, उस पर एक आंच तक नहीं उठा। लेकिन जबकि अदालत में दिल्ली पुलिस की उसकी चार्जशीट मौजूद है, जिसके भीतर हैरत अंगेज खौफनाक चीजों का जिक्र किया गया। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन तमाम मुद्दों के ऊपर चुप रहते हैं, जबकि उन्होंने विनेश फोगाट को आश्वासन तक दिया था। फिर से एक बात आपसे हम कहना चाहेंगे, अगर ये राम राज्य होता तो जवाबदेही होती ना, बिल्कुल होती। जो पीड़ित है उसके पक्ष में राजा खड़ा होता, होता, बिल्कुल होता। लेकिन आज उन पीड़ितों को बदनाम किया जा रहा है, उन्हें ही टारगेट किया जाता है। ऐसे में राम राज्य कहाँ होती है? जब आप बेकसूरों के साथ जब भी खड़ा नहीं होते हैं, सबसे बड़ी बात वो राजनीतिक पार्टी है जो राष्ट्रवाद का इस्तेमाल करती है, जो सैनिकों की शौर्य का इस्तेमाल करती है राजनीति के लिए, अपनी फायदा के लिए, वोट बटोरने के लिए। जब गलवान घाटी में इक्कीस जवान जब हमारे देश के शहीद हुए थे चीन के साथ संघर्ष में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मुख से क्या चीन शब्द निकला था?
निकला था क्या? क्योंकि यही वो उस दौरान वो प्रधानमंत्री थे जो क्या दिखाने के प्रयास करते थे, लेकिन कोई कुछ भी अभी नहीं निकल रहा है। क्योंकि जब किसान आंदोलन कर रहा था, सत्यपाल मलिक प्रधानमंत्री से मिलने जाते हैं, कहते हैं आप कुछ कीजिए है, 700 किसान मर चुके हैं देश में। प्रधानमंत्री जी का क्या होता है बताओ सत्यपाल मलिक कि ये मेरी वजह से थोड़ी ना मरे। क्या ये राजधर्म है देश में? क्या ये जवाबदेही होती है? अगर एक संघर्ष जारी है तो ये सत्ता की जवाबदेही हो जाती है एक राम राज्य के भीतर कि वो जनता को संबोधित करे, जनता को संवेदनशील निगाहों से, सेंसिटिव निगाहों से लोगों को देखे। लेकिन क्या सत्ता में बैठे हुए लोग क्या ये कर रहे हैं? वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी कोई आय कर रही है? कई और बात का अगर करके कि तो राम के ऊपर राजनीति करने वाले किस तरीके से मुद्दों से भागते रहते हैं, उसके ऊपर कोई जवाब तक नहीं देते हैं। एक एक करके सारे बात आपको बता रहे हैं। राम मंदिर बनना बहुत बढ़िया बात है, उसकी मतलब हर चीज ठीक है, लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी केवल राम मंदिर के वोट के लिए इस्तेमाल कर रही है? क्या वो इवेंट जिसमें 22 जनवरी को राम मंदिर में भगवान श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है, क्या वो इवेंट सिर्फ राजनीतिक कारणों से होगी? क्या आज अयोध्या के भीतर जो महा इवेंट हुआ था जिसमें मोदी जी के ऊपर फूल बरसाए गए, 8 किलोमीटर तक रोड शो हुआ, मोदी जी 140 करोड़ लोगों को संबोधित कर रहे थे कि एक एक दीप 22 जनवरी को आप 140 करोड़ लोग अपने अपने घर में एक एक दीप जलाएं। क्या उस राम राज्य की बात सही है? बहुत सारे चीज हमारे देश में डेली होते हैं। बहुत सारे मजदूर आज क्या कर रहे हैं? आज ही एक तस्वीर सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड कर रहा था, एक चिता के पास एक व्यक्ति, एक वृद्ध व्यक्ति, एक बुजुर्ग व्यक्ति उस आग को उस शरीर में हीट लाने के लिए उस चिता के बगल में सोया हुआ, लेटा हुआ था, महज उसी अयोध्या के 200 किलोमीटर दूर। क्या इसके ऊपर किसी का निगाह है? क्या नजर है किसी टीवी स्क्रीन पे इसे कोई देखा? बिल्कुल नहीं देखा होगा। आज 80 करोड़ लोगों को जो मुफ्त अनाज दे रहे हैं, 5-5 किलो, भारत देश, भारत के देश की जनता के लोगों की ऐसी हालत है कि अगर उनको पाँच-पाँच करोड़, पाँच-पाँच किलो अगर अनाज नहीं दे रहे हैं तो उनका हालत खराब हो जाएगा। तो ये तो साफ स्पष्ट हो रहा है ना कि भारत किस तरीके से तरक्की हो रही है, जिसे 2028 तक 5 किलो अनाज देने की बात होती है।
तो क्या इसके बारे में कब होगा? क्या पाँच किलो अनाज के लिए सिर्फ़ वोट डालते रहे? राम के ऊपर राजनीति तो की जाती है, लेकिन राम राज्य में जो होना चाहिए क्या वैसा होता है? अक्टूबर में एक आंकड़ा आया था, बेरोजगारी का दर दस दशमलव शून्य पाँच यानी ten point zero five percent unemployment rate in October highest in to two year, यानी दो साल में एक ही महीने पहले अक्टूबर के भीतर नवंबर में वो सात दशमलव, उससे एक महीने पहले सात दशमलव शून्य दो थे और सी एम आई ई का ये रिपोर्ट था देश में। बेरोजगारी को लेकर के कोई संबोधन नहीं होता। हाल ही में अग्निवीर योजना को लेकर के नाराज़ कुछ युवाओं ने बिहार से दिल्ली तक पैदल मार्च कर दिया था और उनसे मुलाकात राहुल गांधी ने किया था। क्या प्रधानमंत्री क्या हमारे पहलवान से भी नहीं मिलते हैं, ना पहलवान बेटियों से मिलते हैं, बेरोजगारों से भी नहीं मिलते? और जब विपक्ष उनसे मिलता है तो पत्रकार ये कहने लगते हैं, जब विपक्ष मिलता है तो पत्रकार के बीच क्या होता है, टेलीविज़न के ऊपर क्या होता है, कांग्रेस इस मुद्दे पर राजनीति कर रही है, पहलवानों का जो आंदोलन है अब वो राजनीतिक दिशा में आगे बढ़ गया। यानी कि अगर कोई नाइंसाफी हो, विपक्ष अगर उसकी भी आवाज़ अगर ना उठाए, जवाबदेही पूरी तरीके से बंद की जाए, ऐसे में क्या होगा? ये राम राज्य कैसे हो सकता है? और सबसे बहुत बड़ी बात कि जिस उत्तर प्रदेश के भीतर 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर का उद्घाटन होगा, रामलला का प्राण प्रतिष्ठा होगा, वहां पे दलितों और महिलाओं को लेकर के अत्याचार पूरे भारत के भीतर सबसे ज्यादा है। और ये सिर्फ़ हमारी बात नहीं, ये एक सरकारी आंकड़ा कहता है। देखते जय हिंद, जय भारत।